दोस्तों, बहुत से लोगों का यह क्वेश्चन था कि Field Work क्या होता है, इसमें कौन-कौन से कार्य किए जाते हैं और इस पद के लिए कितनी सैलरी मिलती है। तो आज हम इन सभी टॉपिक्स के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। तो कंपनियों में अलग-अलग तरह के बहुत से कार्य किए जाते हैं, जिनमें से कुछ कार्य कंपनी के अंदर होते हैं और कुछ कंपनी के बाहर होते हैं। दोस्तों, जो कंपनी के बाहर रहकर कंपनी के लिए कार्य किया जाता है वे सभी कार्य Field Work के अंतर्गत आते हैं, जिसमें कंपनी की मार्केटिंग हो गई, प्रमोशन हो गया या सेल्स से रिलेटेड जो कार्य होते हैं वो सभी Field Work से रिलेटेड होते हैं। Field Work में कंपनी का कोई एम्प्लॉय किसी एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना, नए-नए लोगों से मिलना, उन्हें कंपनी के बारे में बताना, कंपनी के प्रोडक्ट के बारे में बताना और उसे सेल करना, कंपनी के द्वारा दिए गए टारगेट्स को पूरा करना आदि सभी तरह के कार्य Field Work के अंतर्गत आते हैं। इसमें चाहे डिलीवरी बॉय का कार्य हो, बैंक सेल्स ऑफिसर का कार्य हो, एलआईसी एजेंट का कार्य या फिर सेल्समैन का कार्य हो। या आपने बहुत से लोग देखे होंगे जो डोर टू डोर जाकर सामान बेचते हैं, या बहुत से लोग होते हैं जो सड़क के किनारे बैनर लगाकर कंपनी के प्रोडक्ट के बारे में बताते हैं, उन्हें सेल करते हैं। तो ये सभी कार्य Field Work के अंतर्गत आते हैं। किसी भी कंपनी के लिए फील्ड वर्कर के रूप में कार्य करने के लिए कैंडिडेट का ग्रेजुएशन पास होना जरूरी है और आयु सीमा 18 से 27 साल के बीच होनी चाहिए। और इसी के साथ साथ कैंडिडेट की कम्युनिकेशन स्किल अच्छी होनी चाहिए, जिससे कि वह ग्राहकों से अच्छे से बात कर सके, उन्हें कंपनी के बारे में बता सके, उनके साथ अच्छे से एक रिलेशन बिल्ड कर सके। साथ कैंडिडेट को इंग्लिश और वह जिस भी क्षेत्र में कार्य करना चाहता है वहाँ की लोकल लैंग्वेज पर अच्छी पकड़ होनी चाहिए, उसमें कंप्यूटर की नॉलेज भी होनी चाहिए। इस पद के लिए सैलरी 8,000 से 20,000 के बीच में मिलती है। बाकी यह कंपनी पर डिपेंड करता है कि कंपनी छोटी है या बड़ी है, उस हिसाब से सैलरी कम या ज़्यादा हो सकती है और बाद में आपके एक्सपीरियंस और टैलेंट के अकॉर्डिंग आपकी सैलरी बढ़ती जाती है।
तो दोस्तों, अगर वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा, ताकि हम जो भी जीके से रिलेटेड नई वीडियो लाएंगे उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे।